Press the bell icon on the YouTube app and never.
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Bharat is India पर। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक लेटेस्ट और एक इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे पत्रकार Arzoo kazmi जी को, उनके स्पेशल गेस्ट होंगे वसीम अल्ताफ साहब, जो कि एक जबरदस्त जियोपॉलिटिकल एक्सपर्ट हैं और खासकर Bharat और pakistan के रिश्तों पे बहुत ही गहरी नॉलेज रखते हैं। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा, तो इसे अंत तक देखें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट, इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट वीडियोस लाते रहे। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय Bharat.
हमारे साथ हैं जी वसीम अल्ताफ साहब। हम सर को सुनते रहते हैं डिफरेंट चैनल्स के ऊपर, बहुत अच्छी आदत के मालिक हैं और बहुत ज़बरदस्त तरीके से बात करते हैं। तो सर सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया कि आज आप आए, थैंक यू सो मच।
बहुत मेहरबानी जी, आपने बुलाया।
बहुत शुक्रिया सर। और आ, pakistan की जो हालत है इस वक्त आप देख रहे हैं, नई गवर्नमेंट आ चुकी है, आसिफ अली जरदारी भी प्रेसिडेंट के तौर पर आ गए हैं, शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो भी मौजूद हैं, साथ आईएमएफ का इंतजार हो रहा है सर। आईएमएफ का बहुत इंतजार है कि आखिर कब वो पैसे आएंगे pakistan, जो 6 बिलियन की बात हुई है, 8 बिलियन लेने की कोशिश की जा रही है, कुछ संभलता हुआ दिखता है आपको या नहीं?
देखिए जी, अ, एक मरीज जो एक आईसीयू में पड़ा हुआ है और उसको आपने बहुत सी ड्रिप्स लगाई हुई हैं और वेंटिलेटर भी लगाया हुआ है, तो वो अब पता नहीं किस हद तक संभलता है, नहीं संभलता। ये तो देखें ना, इस पे तो आप एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। ख्याल है कि हमारा ज़्यादा एम्फेसिस साइंस एंड टेक्नोलॉजी पे होना चाहिए। दुनिया इस वक्त साइंस एंड टेक्नोलॉजी की दुनिया है, ये ज़ुबानों की दुनिया नहीं है। ये ज़ुबानें ठीक है, उनकी अपनी इंपॉर्टेंस है, इससे आप इनकार नहीं कर रहे, लेकिन उसको आप इम्पोज ना करें बच्चों के ऊपर। वो ऑलरेडी ओवरबर्डनड है लैंग्वेजेस की वजह से, और इतनी ज़्यादा लैंग्वेजेस होती हैं तो फिर आपको कोई भी ज़ुबान नहीं आती आपको। अब हमें, हमें अंग्रेजी, उर्दू, अ, पंजाबी में से ह-, ह-, कोई भी ज़ुबान नहीं आती एक्चुअली।
हाँ, ऐसी सर टूटी फूटी, ना उर्दू सही आती है ना इंग्लिश सही आती है, कोई कोई लैंग्वेज सही नहीं आती।
सारी
ट्रू।
कोई भी लैंग्वेज नहीं आती, और वो इसी वजह से कि इतनी ज़्यादा लैंग्वेजेस, अ, हमें वो, अ, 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 सीखनी पड़ती हैं।
हम्म। हाँ सर, वो अरबी भी सीखनी पड़ जाती है। अभी देखे ना वहां पे वो क्या ड्रेस के ऊपर एक हंगामा हो गया लाहौर में कि जी क्या लिखा हुआ है, हलवा लिखा हुआ था, लेकिन हलवा तो मौलवी सारे वक्त खाते रहते हैं, लेकिन हलवा पढ़ना नहीं आता।
हंगामा हुआ, उस हलवा पढ़ना नहीं आता, वो हलवा खाना आता है।
हलवा खाना आता है, पढ़ना नहीं आता।
<laughs>
वो हलवा लिखा हुआ।
बिल्कुल।
हुँ।
बिल्कुल, हलवा लिखा हुआ था।
हाँ, हाँ।
और और गल्फ कंट्री से वो मेरे ख़्याल है सऊदीया या कहीं से लेकर आई थी। सर लास्ट में मैं ये पूछना चाहूँगी कि हम लोग हमेशा pakistan जब से बना है तब से लेके अभी तक 76 इयर्स हो गए, जहालत ख़त्म ही नहीं हो रही है।
हुँ।
कभी हो पाएगी? इसमें पढ़ाई-लिखाई का नहीं, ये जो ज़हनों में जा जहालत है ना वो।
जहालत हाँ।
अब India में देखें, कहीं भी रोड पे बैठ जाते हैं नमाज़ पढ़ने के लिए और ट्रैफिक रोक दी, ट्रैफिक जैम हो गई, उसके बाद अगर कोई हटाएगा तो जी बहुत गलत कर दिया आपने, मुसलमान नमाज़ पढ़ रहा था, तो मुसलमान को ये नहीं पता कि उसने कहाँ बैठ के नमाज़ पढ़नी है और कैसे पढ़नी है। और इस्लाम में तो साफ-साफ कहा गया है कि आपने लोगों को परेशान नहीं करना, उन्हें डिस्टर्ब नहीं करना, ट्रैफिक नहीं रोकनी, कोई एम्बुलेंस पीछे हो सकती है, कोई भी बात हो सकती है, लेकिन वहाँ तो मैंने अजीब ही देखा जो किसी गल्फ कंट्री या pakistan में भी मैंने नहीं देखा कि लोग रोड ब्लॉक करके नमाज़ पढ़ना शुरू कर दें।
हाँ।
तो ये ये जो जहालत है मुस्लिम्स की, ये खत्म क्यों नहीं होती?
आप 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 ये देखिए कि वो जामिया मस्जिद जो है ना दिल्ली, उस मस्जिद के अहाते में वो बाकायदा वो लॉन्स हैं साइड्स पे।
हाँ। हुँ।
अच्छा, वहाँ खड़े होके नमाज़ नहीं पढ़ेंगे, बाहर आ जाएँगे सड़कों पे।
हुँ, हुँ।
सड़कों पे खड़े हो जाएँगे, सड़कें ब्लॉक करेंगे।
हुँ।
और वो इसलिए कि मुझे ये लगता है कि जहालत जो है ना वो और जो डिफायंस है ना, ये दोनों गड़बड़ हो गए हैं।
हुँ।
यानी अ, वो एक्चुअली जहालत कम है और वो एक एक्ट ऑफ डिफायंस ज़्यादा है कि हम डिफाई कर रहे हैं जी, ਸੜਕਾਂ ਤੇ ਖਲੋ ਗਏ ਹਾਂ ਅਸੀਂ, ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਹਟਾ ਕੇ ਤੇ ਵਿਖਾਏ ਇੱਥੋਂ।
हुँ। हुँ। हाँ, कर लो जो करना है। हाँ।
हाँ, जो करना है कर लो, हम तो यहाँ पे खड़े होके पढ़ेंगे। इवन यूरोप में यूरोप में सड़कों पे खड़े हो जाते हैं, दरमियान में सड़कों के खड़े हो जाएँगे, टैक्सियों के ऊपर खड़े हो जाएँगे, दरख्तों के ऊपर चढ़ जाएँगे।
हाँ। हुँ। <chuckles>
पानी की एक वो पानी का तालाब जा रहा है उसमें खड़े हो जाएँगे। देखें ना, अब ये ये सा ये क्या है ये?
हाँ। <chuckles>
तो बात ये है कि मतलब ये इन्होंने अपने आप को ना एक तमाशा बनाया हुआ है इस वक़्त दुनिया
मगर सर वहाँ तो वो छित्तर पड़ते हैं ना यूरोप में तो वो तो देते हैं दो कान के नीचे और अगर गल्फ कंट्री में चले जाएँ, दुबई में, सऊदी अरब में कोई ऐसी हरकत करे, वो तो ले जाके आपको पता है सऊदी अरब वाले तो कुछ नहीं सुनते, वो तो वो कोड़े मारते हैं कि तशरीफ़ जो है ना उसको सुझा देते हैं। ये तो हिंदुस्तान में सबसे ज़्यादा मैंने देखा कि मुसलमान जो है सबसे ज़्यादा धमकियाँ, सबसे ज़्यादा डराना-धमकाना हिंदुस्तान में ही करते हैं।
वही। वो देखें जी, बात ये है कि अ, जब इस लेवल पे आप चले जाएँ ना तो फिर सवाए फ़ोर्स के इस्तेमाल के ना और कोई रास्ता रहता नहीं है।
हुँ।
तो मेरा ख़्याल ये है कि फ़ोर्स का अ, प्रॉपर इस्तेमाल करके इन लोगों को इनकी जहालत ख़त्म की जा सकती है।
इनकी जहालत ख़त्म की जा सकती है और वो ख़त्म करते हैं वो, उनको पता है कि कैसे ख़त्म करनी है, क्योंकि वो मज़बूत रियासत है। वो एक मज़बूत रियासत है। आ, हमारे यहाँ भी हो सकता है, कोई इसमें मसला नहीं है, अगर रियासत अपनी ताकत इस्तेमाल करे। तो बात ये है कि ये ये कोई मज़हब नहीं है ये। सड़कों पे खड़े होके सड़कें ब्लॉक कर देनी और सारा दिन लाउड स्पीकर पे लगे रहना। ठीक है ना जी?
बिल्कुल।
ये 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 अ, ये तो इलीगल है लेकिन वो जहालत प्लस डिफाइंस
बिल्कुल।
है जी? कि जहालत शायद कम है, डिफाइंस ज़्यादा है।
हुँ।
तो इसका हल यही है कि एक मज़बूत रियासत हो और मज़बूत रियासत अपने रिसोर्सेज़ इस्तेमाल करे, इन लोगों के खिलाफ जो कि आम शहरियों का जीना दूभर कर देते हैं।
क्योंकि सर ये वही लोग हैं जो जब गल्फ कंट्रीज़ में जाते हैं तो ये इनकी हिम्मत नहीं होती इस तरह की हरकतें करने की। गल्फ कंट्रीज़ में मैंने नहीं देखा कि कभी ये रोड के ऊपर दुबई में रोड ब्लॉक कर दी और नमाज़ पढ़नी शुरू कर दें या कहीं इवन यूरोपियन कंट्रीज़ में भी इनके ऊपर फाइन लग जाता है। लेकिन हम बाकी जगह पे अजीब-अजीब हरकतें ख़ास तौर अच्छा pakistan में भी मैंने नहीं देखा, pakistan में भी मैंने ये नहीं देखा कि रोड ब्लॉक कर दिया, कि नमाज़ पढ़ रहे हैं तो रोड ब्लॉक है।
हाँ।
और चाहे जो मर्ज़ी हो रहा है। ये सिर्फ़ मैंने Bharat में ही देखा है और मुझे नहीं पता Bharat के मुसलमान क्या साबित करना चाह रहे हैं, क्या करना चाह रहे हैं, लेकिन जो भी है अ, कुछ ठीक नहीं है मेरे ख़्याल है उनको सोचना चाहिए यकीनन।
बिल्कुल ठीक नहीं है। मेरा ख़्याल है कि जो मौजूदा अ, इंडियन गवर्नमेंट है, उसको जो लिबरल पढ़े-लिखे प्रोग्रेसिव मुसलमान हैं, उनको प्रमोट करना चाहिए।
हुँ, हुँ। हुँ। हुँ।
और अ, और जो इस तरह के जो फ़ैनेटिक मुसलमान हैं, उनके साथ सख्ती से निपटना चाहिए।
बिल्कुल, क्योंकि इनका यही इलाज है।
तभी हाँ, तभी वहाँ पे हालात बेहतर होंगे और अदरवाइज़ जो है ये लोग तो इनको तो आप जितनी स्पेस देते जाएँ, ये वो स्पेस कैप्चर करते जाते हैं।
हाँ।
एंड में आपको पता चलता है जी कि आप ख़ैमे से बाहर हैं और ये सारे ख़ैमे के अंदर हैं।
<chuckles> और सर विक्टिम कार्ड खेलना शुरू कर देते हैं आगे से। वो देखे जी हम नमाज़ पढ़ रहे थे तो हमें मारा।
कार्ड खेलते हैं। हाँ, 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 नमाज़ पढ़ रहे थे तो हमें मारा यार तुम नमाज़ प्रॉपर तरीके से पढ़ो ना, तुम अब आके चाँदनी चौक के दरमियान में नमाज़ पढ़ना शुरू कर दोगे
<chuckles> <chuckles>
तो फिर तो वो तो वो तो एक्सेप्टेबल नहीं होगा ना, वहाँ पे बेचारे लोग गुज़र रहे हैं, कोई आ रहा है, जा रहा है, वहाँ पे खड़े हो जाएँगे और दरख्तों पे चढ़ जाएँगे, फिर तकरीरें करेंगे वहाँ पे जाके अजीबो-गरीब किस्म।
वही तो। हाँ। <clears throat> हाँ।
तो मेरा ख़्याल ये है कि इनका इलाज यही है। ये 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 एक नॉर्मल रैशनल अ, पढ़े-लिखों की ज़ुबान नहीं समझते।
हुँ।
इनको जो स- ज़ुबान अ, समझ आती है ना, उसी ज़ुबान में इनसे बात की जाए तो फिर ये फिर ये राह रास्त पे आएँगे।
बिल्कुल।
मुस्तकीम पे लाना इनको हिंदुस्तानी गवर्नमेंट की ज़िम्मेदारी है।
हुँ। यानी कि ये लातों के भूत हैं, बातों से नहीं मानेंगे।
हाँ, ऐसी है, ऐसी।
ऐसा ही है। बहुत शुक्रिया सर कि आपने आज जॉइन किया।
जी।
Thank you so much.
चलें, thank you.
Thank you, बहुत।
दोस्तों आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और Arzoo kazmi जी और वसीम अल्ताफ साहब का ये पूरा डिस्कशन आपको काफी पसंद आया होगा और इसमें आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा, जहां पे इन दोनों ने ना सिर्फ चर्चा की हमारे प्यारे देश Bharat के बारे में, बल्कि Bharat की सड़कों पे जो शांति दूत नमाज पढ़ने के लिए बैठ जाते हैं, जिससे ना सिर्फ ट्रैफिक जाम होता है बल्कि बाकी लोगों को भी तकलीफ होती है। हाल ही में हमने देखा दिल्ली में जो नमाज कांड हुआ, जहां पे दिल्ली पुलिस ऑफिसर को इसलिए सस्पेंड कर दिया गया क्योंकि रोड पे नमाज पढ़ रहे नमाजियों को उसने लात मारी थी, जिसके बाद पूरे देश भर में हंगामा हुआ। तो इसके बारे में आपके क्या विचार हैं? क्या शांति दूतों का सड़क पर नमाज पढ़ना जायज है? जो भी आपके विचार हैं, आप अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम अपनी लेटेस्ट, इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट वीडियोस लाते रहें। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी जबरदस्त और मजेदार वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय Bharat.